नमस्कार स्वागत है आपका दान्यूज पर मैं हूँ आपके साथ श्प्राजैनी भारत ने अंतुरिक्ष में इत्यास रज़ दिया है जी हाँ वो पल जिसका इंतजार था अब वो पल आहिया है जब चांद पर भारत ने तिरंगा लखा दिया है इसको लेकर भारतिये पर पहुंच गया हूँ चंद्रियान 3 साथी देश्पासियों को बढ़ाई भी दी है जाहिक तोर पर इसरो की तरफ से किया थिया यह ट्वीट जिस पर लोग लगातार रियक्ट कर रहे हैं करीब 3 मिलियन तक यह ट्वीट पहुंच चुका है लोग लगातार वैग्यानिको की होसला अवजाई कर रहे हैं इस पूरे सकस्फुल मिशन के लिए वैग्यानिकों को बढ़ाई दे रहे हैं चुकि भारत वो देश बन गया है जब चंद्रमा के साथ पॉल पर जिस देश ने लेंट किया है पहला ऐसा देश जी हां वैसे तो भारत चंद्रमा पर लेंट कर चंद्रियान 3 की सौफ्ट लैंटिंग हुई तो उसके वाद ना सिर्व देश के परदान मंतुरी नरेंद्र मोदी बलकि वैग्यानिकों ने भी खुशी जाहिर की कई वैग्यानिकों की आँखों में आसू थे जिस तरीके से भारत ने ये इत्यास रचा है आपको ये बता बड़ा मीशन था जिसके लिए वैग्यानिकों ने दिन रात मेहनत की थी और यही वजा है कि जब चंद्रमा पर सौफ्ट लैंटिंग हुई उसके तुरंत बाद जिस तरहा की तालियों की गड़गड़ाहट जिस तरीके से खुशी वैग्यानिकों के चेहरे पर नजर आई देशवासी तो खुश थे ही और उन्होंने भारत माता की जय और तमाम नारिवाजी करते हुए अपनी खुशी जाहिर की तिनंगा फैराया लेकिन वैग्यानिकों की खुशी का भी ठिगाना नहीं था और यही वजा है कि चंद्रियान 3 जब लैंट चंद्रमार पर किया तो उसके तुरंत बाद इश्रो की और से ट्वीट किया हिया जिसमें इश्रो ने ट्वीट करते हुए के लिखा चंद्रियान 3 मिशन इंडिया I reached my destination and you to चंद्रियान 3 चंद्रियान 3 has successfully soft landed on the moon congratulations इंडिया तो यह इश्रो का ट्वीट है जो किया किया है और आपको यह बता रहे है कि देश के प्रधान 3 इस वक्त देश में नहीं है वो साउथ अफ्रीका की यात्रा पर गए हैं और वहां से उन्होंने वैग्यानिकों को बढ़ाई दी है वैग्यानिकों का होखसा बड़ा है तो जाहिर तोर पर यह भारत के लिए बेहद गौरव का पल लेकिन उन तमाम द देश द्रोहियों के लिए बड़ा छटका है जो कहीं न कहीं इस मिशन के असफल होने की काफना कर रहे थे जो इस मिशन का मजाक उड़ा रहे थे चुकि चंदर्यान 2 के वक्त भारत को सफलता नहीं मिली थी लेकिन आज भारत के वैग्यानिकों ने ये बता थिया है कि दु 12,000 वैग्यानिकों की 4 साल की मेहन जो थी वो आज रंग लाई है जब भारत ने चांद पर तिरंगा फैरा दिया है अब पूरी दुनिया ही नहीं बलकि चांद भी भारत की मुठी में हैं जैसा की साफतोर पर ये माना जाता है कि चंद्रमा जो है मात्र एक कलपना थी लेकि कि अगर चंद्रियान 3 की सौफ्ट लैंटिंग चांद पर हुई है तो जाहिर तोर पर उसके बाद कई बड़ी रिसर्च होंगी कई बड़ी सर्च होंगी जो कहिने कहीं इस मिशन के चलते की जाएंगी भारत को कहीने कहीं बड़ी काम्यावी आने वाले वक्त में हासिल को भी पीछे छोड़ दिया है चंद्रमा के साउथ पॉल पर चंद्रियान 3 को लैंड करा कर और यह अपने आप में भारत के लिए एक बहुत बड़ी सफलता है पाकिस्तान और चीन जैसे देशों के लिए बहुत बड़ा चटका लेकिन वहीं इसरों ने जिस तरीके से अप अपना कट बड़ा है आपको यह बता दें कि जो ट्वीट पिश्रों की ओर से खिया गया है लगातार वैग्यानी को बढ़ाई मिल रही है वैग्यानी को पर गर्फ है जिस तरीके से होने दिन रात इस मिशन के लिए मेहनत की है तो यह तमाम चीज़े जो हैं वो देखने को मिल रही है लेकिन यह अपने आप में जाहिर दोर पर भारत के लिए और पूरे देशवासियों के लिए गौरफ का पल है बढ़ाईया लगातार चंत्रियान 3 की सौफ्ट लैंटिंग के लिए इस रो को मिल रही है और यही वजा है कि इस रो ने जब इसका सीधा टैली कास् सी लाख लोग जो थे वो इसकी लाइफ स्ट्रीमिंग से जुड़े यानि अश्रो ने भारत ने क्या इत्यास रचा है भारत ने क्या काम्याबी हासल की है यह साफ तोर पर अंदाजा इसी बात से लगा जा सकता है कि सर्फ देश ही नहीं बलकि दुनिया की निगाए भारत क इस मिशन पर टिकी हुई थी क्योंकि अंतरीक्ष में अपने आपको स्थावित करके एक सूपर पावर के तोर पर भारत जो है वो कहीं न कहीं इससा आपने आया है जिस तरीके से चंद्रियान 3 की सौफ्ट लैंडिंग चंद्रमा पर हुई है और यह अपने आप में कहीं न बात है जो कहीं न कहीं चांद की तरफ देखकर अपने भविष्य के सपने को पूरा करेंगे अब जाहिर तोर पर तमाम बच्चे जिने चांद को चंद्रमा कहते हैं लेकिन अब जिस तरीके से व्याग्यानी को ने काम किया है जिस तरीके से आपको याद हो कि वो तस्वीर जब साइकल पर इसरों के व्याग्यानी सफर करते थे किसी मिसायल को लेकर लेकिन आज वक्त बदला है और आज भारते अंतरिक्स और नुसंदान संगठन किस तरीके से काम कर रहा है दुनिया के तमाम बड़े दिगज देशों को ट्रक कर दे रहा है और देनी में काम्याफी ह हासिल की है ये आज चंध्रमा की जो सथा पर चंध्रियान 3 की लैंटिंग हुई है उसने साफ तोर पर ये दिखा दिया है कि 140 करोड भारतियों की प्रातना आज काम आई है वैज्यानिकों को इस मून मिशन में सफलता मिली है वैज्यानिकों के चेहरे पर गर्व था और की चंध्र विजय हुई है जिस तरीके से भारत ने चंध्रमा पर तिरंगा फैराया है और यही वज़ा है कि इस रो जो की भारतिय अंत्रिक्स एजेंसी है वो भी कहीं ने कहीं आज बलंदियों पर है लोग उन्हें बधाई देते कोई नहीं ठक रहे हैं सोशल मीडिया पर अगर गौर किया जाए तो जाहिर तो पर वैग्यानिकों की वो खुशी लगातार वाइरल हो रही है जहां उन्होंने चंध्रमा की सौफट लैंटिंग के वक्त तालियां बजाई जो खुशी उनके चेहरे पर थी देश्वासियों के चेहरे पर तो थी ही वो तो खुश थे ही लेकिन यह अपने आप में जो क्रेडिट है कहीं ने कहीं इस पूरे मून मिशन का वह भास्तिय वैग्यानिकों को जाता है उन 16,000 वैग्यानिकों को जाता है जिन्होंने कई सालों तक इस मिशन के लिए दिन रात मेहनत की और साथ ही वो असपलता से नहीं घपराए चार स साल बाद एक बार फिर जब मिशन उन्होंने शुरू किया जब उन्होंने चंत्रियांत्री लांच किया तो उसके बाद ही वैग्यानिकों को ये पूरा भरोसा था कि हम चांद की सथा पर तिरंगा फेराएंगे और वो दिन आज आगया है जब हमने चांद की सथा पर तिरं काम्याबी पर उस पूरे वीडियो पर क्या राय है हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें थन्य बाद